दोस्तो इस वीडियो में bank of बड़ोदा का additional credit card लेना दिखाऊंगा एक credit card मेरे पास पहले से है और मैं इसका regular user हूँ और उसी के base पर मुझे additional credit card दे रहा है bank of बड़ोदा और आप इसे कैसे avail करेंगे अगर आपके में offer है तो कहा है वो आपको सारा detail दिखाने वाला हूँ तो दोस्तो सबसे पहले आपको bob card जो app है वो register करना होगा उसमें login करना होगा देख सकते हैं credit card के लिए एक अलग से आपाता है bob card जिसे मैंने register कर लिया है अब मैं यहाँ पर login करने वाला हूँ देख सकते हैं यहाँ पर login हो चुका है देख सकते हैं जो मेरे पास पहले से credit card है वो है रुपे credit card ठीक है यह वाला easy जो कि यहाँ पर virtuali दिखा रहा है और अगर आपको offer होगा extra credit card के लिए तो additional card लिखावा यहाँ पर एक option है additional card यहाँ पर click करेंगे click करते ही आपको एक नया card दिखाई देदेगा जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मेरे लिए यहाँ पर bov का hpcl credit card दे रहा है additional credit card और इसका कोई fees भी नहीं है अगर whatsapp banking आपने register करके रखा होगा तो whatsapp पर भी message करता है देख सकते हैं यहाँ पर इसने message किया हुआ है fuel or fun with a free lifetime pass hpcl energy bov credit card जो की lifetime free होने वा ने 2024 से पहले आपको apply कर लेना है नहीं तो यह offer खतम हो जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं बता रहा है कि 80 liter तक petrol annually मिल जाएगा और आप इसका use करते हैं enjoy कर सकते हैं 25% of movie ticket 200 रुपे तक cashback phone पे और patium upi के expense है यानि कि रुपे variant में देगा ठीक है तो यहीं बात यहाँ प यहाँ पर card issue होगा digitally और आपको physically भी मिलेगा joining fees नील है और annual fees भी नील है तो apply करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर card के नीचे apply का option है क्लिक कर देंगे apply के उपर यहाँ पर अगले step में देख सकते हैं choose above card that compliment your lifestyle और दोस्तों मैं आपको बता दू यहाँ पर देख सकते हैं ल एक reward point में 25 पैसे होते हैं और utility payment करते हैं grocery में payment करते हैं तो आपको हर 1500 के खर्चे पर 10 reward point देने वाला है यह थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यह पूछेगा कि card offer source क्या है यहाँ पर click करके आपको बता देना है कि आपको यह offer कहां से पता चला है चलिए मैं WhatsApp डाल देता OTP डाल दिया verify OTP के उपर click कर देता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं मेरा card generate हो चुका है congratulations your virtual B.O.B. card has been successfully issued your new card is loaded with the exciting benefits offer on leading brands card number यहाँ पर पूरा नहीं दिखा रहा है expire यहाँ पर दिखा रहा है चलिए अब proceed के उपर click कर देता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं इसका domestic transaction online वाला यह on है और merchant outlet भी अभी on कर दिया गया है ठीक है internationally सारा off होता है अगर on है तो इसे भी off कर दीजिएगा क्योंकि internationally तभी use नह जाएगा ओके अब यहाँ पर दो कार्ड दिखाएगा इसके last में 1049 है और यहाँ पर देख सकते हैं इसके card में 83 74 है ठीक है यहाँ पर दो कार्ड दिखाने लग गया है तो यहाँ पर देख सकते हैं का I का icon है आख टाइप का यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर इसका limit भी same ही है उतना ही limit दिया गया है कोई भी spending नहीं दिखा रहा है अवलेबल credit limit 4600 रुपया दिखा रहा है इसके card number वगर आप copy कर सकते हैं copy करने के लिए इस card के पर click कर यह देख सकते हैं यहाँ पर copy card number आ गया है card number copy हो जाएगा यह रुपे variant में है तो इसे आप phone पे Google पे में भी जोड़ पाएंगे और 10 से 15 दिनों के अंदर यह नया card आपके घर पर भेज दिया जाएगा तो इस तरह से आप अपना एक नया additional card apply करके तुरंथी ले सकते हैं pre approved होता आईए उमीद है कि यह वीडियो देख करके आपको पसंद आया होगा मिलते हैं अगले नय वीडियो में धन्यवाद